मारूती सुजुकी एक्सल 7 मारूती साल 2022 में एक्सल 6 का फिसलिफ्ट मोडर लेकर आएगी जिसे इस बार सेम्सीटर कॉंफरिगेशन के साथ पीश किया जाएगा इसे कंपनी एक्सल 7 नाम से भी मार्केट में उतार सकती है तो गाईज आज की वीडियो में हमने एक्सल 7 के इंटिरियर, एक्स्टिरियर और प्राइज को डिटेल से कवर किया है तो बिना टाइम वेश्ट की वीडियो को शुरू करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लिए ताकि न्यू वीडियो के अप्टेट सबसे पहले आप तक पहुंचे अंटिरियर, नई एक्सल 7 के इंटिरियर में नई अफुल्ट्री दी जा सकती है वहीं इसके केबिन क्वाल्टी में कमपनी को छोटे मोटे बदलाव कर सकती है इसके अलावा इसमें मुझूदा मोडल की तरह लेदर सीट, लेदर रैपड स्टेरिंग वाईल और हाइट एडजेस्टेबल ड्राइवर सीट और सौफट टच प्रीमियम रूफ लाइनिंग दी जाएगी वहीं अब बात करते हैं इसके एक्स्टीर के बारे में इसके एक्स्टीरियर में एसी, रिमोट, की लेस एंटरी, क्रूस कंट्रोल और पावर टिल्ट स्टेरिंग और वहीं एलेक्ट्रिकली अडजेस्टेबल और फोरडेवल और आर्बियम नज़र आएंगे मारूती एक्सल सेवन में वोईस कमार्ट बल्यूटिट कनेक्टिविटी के साथ सेवन इंच टाज स्क्रीन इंफोटैन्मेंट सिस्टम दिया जाएगा कमपनी एक नए फीचर के तोर पर इस सेवन सीटर कार में सनरूफ का फीचर दे सकती हैं लेकिन ये बात इस कार की लॉंचिंग पर ही कनप्रम होगा सेवटी फीचर इस कार की सेवटी के तोर पर आपको सुजुकी टैक बोडी फ्रेंटल आफसेट इंपक्ट कम्पलाइट साइड इंपक्ट कम्पलाइट आईसो फ्रिक चाल्ड सीट dual front airbags, ABS with EBD, front seat belt, pedestrian protection compliance जैसे feature दिये जाएंगे इंजन, mechanical part में XL7 में कोई बदलाव किये जाने की संभावना काफी कम है इसमें पहले की तरह K5B hybrid smart power trend के साथ 1.5 liter petrol engine दिया जाएगा यह engine 103 BSP की power और 138 newton meter का peak torque generate करने में शक्षम होगा इस engine के साथ 5 speed manual और 4 speed automatic का option भी दिया जाएगा XL7 के मुझूदा model में hybrid power train में starter generator engine idle, start and stove, brake regeneration और fast acceleration के लिए torque system दिया गया है इसका petrol engine lithium ion और lead acid battery के साथ combination करके काम करता है तो guys अब बात करते हैं इसके price के बारे में तो guys इसका price अंडर 10 lakh रहने वाला है launching date इस new XL6 के facelift को लगवर 2022 के mid तक launch कर दिया जाएगा तो guys ये थी XL6 facelift तो comment करके बताएगा आपको कैसी लगी तो जाते जाते वीडियो को like कर दीजिए झाले तो है